बिना करण यहां कुछ नहीं होता परिकर्मन हो यहो दूप गचाओं पक्षी कैसे आस्मा चूलेते हैं क्यों मानव की हैं धर्टी पर पाओं नमशकार मैं हरिश भारगव आप सीखेंगे विज्ञान मेरे साथ लक्षे के मचपड़ नमशकार तेज हरियना से गुरविंदर पन्नु एक बड़ी अपडेट के साथ हम शुरुवात करेंगे जो की उपतहसील गोरिवाला से है जहां पर दिन देहाडे बेखौब तरीके से बाइक सवार बदबाशों ने एक केसान से 50,000 रुपए की छिना छप्टी को अंजाम दिया है दरसल उपतहसील गोरिवाला के PNB बैंक से केसान अपने खाते से 50,000 रुपए की नगदी लेकर इसी स्टेट हाइवे 32 से यहां से मुन्नावाली का लिंक रुड शुरू होता है स्टेट हाइवे 32 से हम आपको दिखाएंगे इस रुड पर केसान यहां से बाइक लेकर अपने गाउं की तरफ सवार होता है यहां से करीब 2 से 2,5 किलोमेटर का रास्ता तै करके उसे अपने घर पहुचना था लेकिन यहां से 1 किलोमेटर आगे जाकर बदमाशों ने केसान जो की बाइक पर था उसका रास्ता रोक कर उसके आँखों में मिर्चे डाल कर उसके दाइने तरफ जेब में रखे 50,000 रुपे की रकम को चीन कर वहां से फरार हो गए अब पुलिस इस पूरे मामले की गहनता से जाच में जुटी है जहां पर घटना अब से कुछी देर पहले की है जहां पर उपतासीर गोरिवाला पुलिस के लिए पहले से ही दो ऐसी वारदाते हैं जो अपने आप में पहली बनी है पुलिस उन्हें नहीं सुलजा पाई पुलिस पहले से ही अपने केसों को ट्रेस करने में व्यस्त थी लेकिन अब तीसरी फिर से दिन दिहारे की हुई इस चीना च्छप्टी की वारदात ने पुलिस के लिए और बड़ी मुसीबत पैदा कर दी हैं हम आपको बता रहे हैं किसान जिसका नाम राकेश है जो की मु रात आनी थी और वो किसान अपने घर के जरूरी कामकाज के लिए गोरिवाला के PNB बैंक से 50,000 रुपे नगद निकलवाने के बाद बाइक पर सवार होकर अपने गाम मुननवाली जा रहा था की रास्ते में बाइक सवार दो बदमाशों ने उसका पीछा करते हुए उसकी नहीं जब किसान बैंक में पहुंचा तो सुतर ये बता रहे हैं कि उत्त लोगों ने बैंक में भी कई मिंटल तक रुक कर उसकी रैकी की बैंक के अंदर तक दाखिल होए गाड के साथ बाचीत करते रहे ऐसे में सवाल उड़ते हैं कि आखिर बैंक में जहां पर सबसे बड आउट हमेशा रहना चाहिए ऐसे लोगों को बैंक के बाहर खड़े होने की अर्मती ही क्यों दी जाती है ऐसे लोगों की इतनी बड़ी पहुंच कैसे होती है कि वो आम आदमी की रैकी के लिए बैंक के अंदर तक दाखिल हो जाते हैं ये तमाम जो रिपोर्ट से अभी भी गहनता से विचार की जाने चाहिए इसके उपर गंबीर सवाल है वो बनते हैं जो हम उठा रहे हैं गाम मुनवाली निवासी पीडित किसान राकेश कुमार जोकी गोरिवाला में स्थित पीन बी बैंक से पचास हजार रपे की नगदी लेकर अपने गाम जा रहा था कि रास इजाद भी साथ लेकर फरार हो गए हैं इस पूरे मामले में पुलिस अप गहनता से जाच में जूटी है और पुलिस मुके पर पहुंची थी जहां पर डवाली से सदर परभारी और सियाए की टीमें हैं और इसके साथ ही गोरिवाला पुलिस बेहत मुस्तादी के साथ वहा पीडित किसान का क्या कहना है पुलिस इस मामले में क्या कर रही आपको सुनवाते हैं दुसरा निकल तक है यहां से पकड़ी वो जेब फाड़ करी पैसे लेगा था जेब में थे कितने रुपए थे पचास जार पचास जार रुपए थे एक परस था परस में अडाई तीन जार रुपए अलग से थे उसमें अदार कार्ड ड्रैवरी लाइसंस वगरा था ठीक ह लिए तो यह पजाज आरा अपने घर पर हाँ जादी में यूज करने थे जिए तो किस आपकी लिमिंट है कोई यहां पर क्या चीज पैसे प्रट ने खाते में खुले खाते में पैसे थे यह नाम आपका राकेश कुमार गी बाइक पे कितनी को मर के वो थे बीस इकीश के उ किस तरह बागे फिर वो वापीस वहां से पिछे से गए वहां जे फाड़कर वापीस इदर आगे तरह यहां स्टेट आइवे की तरह बाइक नंबर कुछ नहीं पहचान पाया कुछ मेरत आंखों में मिर्च डल गई थी यह देखो सारे मिर्च लगी है तो आपको लगता है है पर ंप पहले यहां पर रिधने निकल आए तैंगे मेरे पिच्छे विए बाइक निकल है केमरे देखा ही हैं फुट और गये है मैं मोजन बाइक लेकर निकला हूं पिछे मोजनाले लेकर दोननोंご से द्र्या में अब आए हैं इसके बाड़े पूश्ताश कर दे हैं कि किस से पैसे लेके गए कौन लेके गए अब इनिवेस्टिवी से जल लगी है भी आए हैं अब थोड़ा देख रहे हैं देखने के बाद ही पता चल पाया कैसा क्या मामला है तो बैसे में देखना होगा पुलीस इस वारदात को सुल जाने में कितना वक्त लगाएगी हलांकि पूलीस की तरब से ये आश्वाशन किसान को दिया गया है कि पूलीस टीमें इस मामले में गहनता से जाच बिजूटी है बेंक से सिस्टीवी जो फुटेज है वो पुलिस ने हासल की है अगर आसपास के लोगों से भी पुलिस सवाद कर रही है कि आखीर वो लोग किसी को शक्य धार पर कहीं दिखें हूं पुलिस के तरब से यह भी अड़ वाजिरी आरी की गई है कि अगर किसी को ऐसे मामले में कोई भी ऐसी सूचना है तो वो पुलिस को जरूर सूचित करें लेकिन निश्चित तोर पर अब पुलिस के साबने कई बड़े सवाल हैं जिनके ओपर पुलिस को अब उस एंड तक पहुँचना होगा ताकि उस पीडित किसान को भी नयाय मिल सक रहे हैं कि दिन दिहाडे पुलिस चोकी से कुछी मिटर की दूरी पर ये बैंक रह जाता है वहीं पर खड़े होकर वो बदमाश रैकी करते हैं उसके बाद करीब 2-5 किलमेटर का रास्ता किसान के पीछे वो बाइक से तैक करते हैं और वहीं पर बीच रास्ता बाइक लगा से आये थे उसी तरफ वहां से वो फरार हो जाते हैं फिलाल अब पुलिस की टीमें इस पूरे मामले में जुटी है आप देखना होगा पुलिस इस चीना छप्टी की गुथी को कितने समय में सुर्जा पाती है ताकि आमजन में पुलिस के परती एक जो सवेदनाई है एक ज सिल गुरिवाला से सियोगी हेमराज बेट के साथ गुरविंदर पन्नू तेज हर्याना